नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों Bihar Police का प्रैक्टिस सेट आपका डेली बेसिस पे करवाया जा रहा है और ये आपका Gyan bindu का जो आपका वीकली दो प्रैक्टिस सेट चलता है वही आपका प्रैक्टिस सेट है। इसके पहले का हमने बहुत सारा प्रैक्टिस सेट जो है अपलोड कर दिया है, अगर आप उसको नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। देखिए ये आपका सेट नंबर एट है, इसके पहले का हमारा जो है सेवन सेट तक अपलोड है। अब देखिए आपका मार्केट में बहुत सारा सेट जो आ गया है, जैसे Gyan bindu का भी आपका जो क्वेश्चन बैंक आ गया है, प्लस आपका क्राउन का भी प्रैक्टिस सेट आ गया है। तो हम सोच रहे हैं कि आपको डेली तीन प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करें, क्योंकि टाइम भी हमारे पास अधिक नहीं बचा हुआ, जितना आप रिवीजन करेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। तो चलिए कोशिश करेंगे कि आपको एक दिन में तीन प्रैक्टिस सेट आपको प्रोवाइड करा सके। तो उम्मीद है कि आप भी वीडियो को पूरा देखेंगे ताकि आपको रिवीजन करने में बहुत बेहतर होगा और एग्जाम में आप अधिक से अधिक स्कोर जो है कर पाएंगे। पहला हमारा प्रश्न है कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों की अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा के अधिकार का दायित्व किस संविधान संशोधन द्वारा जो है मौलिक अधिकार में जोड़ा गया है? मौलिक अधिकार में जोड़ा गया है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो। सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टू, संसद का पहला घंटा जो है कहलाता है क्या? संसद का जो पहला घंटा होता है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम प्रश्नकाल कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? प्रश्नकाल। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि हेमावती नदी किसकी सहायक नदी है? जो हेमावती नदी है दोस्तों किसकी सहायक नदी है? तो कावेरी की सहायक नदी है। ऑप्शन नंबर हमारा बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल है? इनमें से हमारा पूछ रहा है कि कौन सा एक विश्व का सबसे शुष्क मरुस्थल है, तो ये आपका हो जाएगा अटाकामा। दोस्तों अटाकामा जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। निम्न में से किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर जो है स्थानांतरित किया था? मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित किया था, तो ये आपको हो जाएगा मीर कासिम। दोस्तों मीर कासिम जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए अगला हमारा जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स नंबर, इसको हमको मिलान करके बताना है, तो चलिए इसको मिला लेते हैं। देखिए जो हमारा दिया गया उपराष्ट्रपति का जो चुनाव है ये आपका हो जाएगा अनुच्छेद छाछठ में है। उपराष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है ये किसमें होता है बताइएगा, तो उपराष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है वो अनुच्छेद सड़सठ हो जाएगा। उपराष्ट्रपति का जो शपथ ग्रहण होता है वो आपका हो जाएगा अनुच्छेद उनहत्तर में, और उपराष्ट्रपति का राज्यों के परिषद का जो पदेन सभापति होता है अनुच्छेद चौंसठ। यानी ऑप्शन आप बोल सकते हैं हमारा एक दो तीन चार, यानी सभी के सामने हमारा आंसर दिया हुआ है। जया पदम एवं कृष्णा निम्नलिखित में से किस फसल यानी सीरियल की उन्नत किस्में हैं? आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए धान। धान जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला हमारा है, इसको भी हमको मिला के ही बताना है, तो चलिए इसको भी हम मिला लेते हैं। अगर हम प्रथम बौद्ध संगीति की बात करते हैं तो महाकश्यप हो जाएगा। द्वितीय बौद्ध संगीति की बात करेंगे तो सबाकामा हो जाएगा, और तृतीय बौद्ध संगीति की बात करेंगे तो मोगली मोगलीपुत्र तीर्थ हो जाएगा, और जो चतुर्थ हमारा बौद्ध संगीति है वसुमित्र हो जाएगा। यानी आंसर आप देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर एट का हमारा ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा अभिलेख कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है? कलिंग नरेश खारवेल से संबंधित है, तो यह हमारा हो जाएगा हाथी गुफा अभिलेख, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। भारत के कितने राज्य पड़ोसी देश की सीमा से जुड़े हुए हैं? देखिए जो भारत के राज्य पूछा गया है पड़ोसी सीमा राज्य से हमारा जुड़ा हुआ है, तो यह आपका हो जाएगा सोलह, सोलह राज्य हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। बिना प्रतिनिधित्व कोई कराधान नहीं, निम्नलिखित में से किसका लोकप्रिय नारा था? इनमें से किसका लोकप्रिय नारा था? तो यह आपका हो जाएगा अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का। ऑप्शन नंबर दोस्तों हमारा अलेवन का बी राइट आंसर हो जाएगा। हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जोते गए खेत का साक्ष्य जो है कहाँ से मिला है? तो ये जो आपका साक्ष्य है दोस्तों ये कालीबंगा से मिला है। कहाँ से प्राप्त हुआ है? कालीबंगा से। किस मुगल बादशाह की मृत्यु जो है दीन पनाह पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण जो है हुई है? आंसर हमारा हो जाएगा option number B Humayun. Note कीजिएगा हुमायूं इसका आंसर हो जाएगा। यूनेस्को द्वारा भारत के कितने रेल मार्गों को विश्व विरासत सूची में जो है शामिल किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चार, चार हो जाएगा दोस्तों। आगे कागज का पहला सफल कारखाना कहाँ लगाया गया था? तो जो कागज का पहला सफल कारखाना जो है दोस्तों ये लखनऊ में लगाया गया था। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी दिया गया है लखनऊ। महात्मा गांधी के राजनीतिक जीवन की निम्नलिखित घटनाओं का कालक्रम क्या होगा, जो कि ऑप्शन हमारा एक दो तीन चार दिया गया है पॉइंट में। तो देखिए इसका आंसर हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी बोला है कि चंपारण हुआ था, उसके बाद अहमदाबाद हड़ताल हुआ था, उसके बाद खेड़ा हुआ था, और आखिरी में अगर ऑप्शन के हिसाब से देखें तो असहयोग आंदोलन, यानी ऑप्शन हमारा बी एक दो तीन चार इसका उत्तर हो जाएगा। सारगैसो सागर अवस्थित है कहाँ में? जो सारगैसो सागर है दोस्तों ये आपको उत्तरी अटलांटिक महासागर में देखने को मिलता है। ऑप्शन हमारा जो है सत्रह का ए सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा रिट का अर्थ रोकना होता है? देखिए रोकना, आप इस पॉइंट को समझिएगा, जो हमारा प्रतिषेध होता है उसी को हम रोकना के शब्द से हम समझ सकते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा अठारह का सी हो जाएगा। भक्ति आंदोलन के दौरान असम में किसने इस आंदोलन का जो है प्रतिनिधित्व किया है? इस आंदोलन का प्रतिनिधित्व किया है तो यह हमारा हो जाएगा option number A Shankardev. Answer हमारा दोस्तों अठारह, उन्नीस का जो है क्या हो जाएगा, शंकरदेव इसका आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित को सुमेलित करके बताना है कौन हमारा सही है कौन हमारा गलत है। तो चलिए इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं। वैसे हमारा आप ऊपर नीचे दिया गया है तो मैं आपको आंसर बताऊंगा, आप अपने हिसाब से इसको मिला लीजिएगा क्योंकि ऊपर नीचे है तो मिला नहीं पाएंगे इसको हम। तो आंसर देखिए हमारा दो, तीन एक चार हो जाएगा, यानी ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा। उस भारतीय का क्या नाम था जिसने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? देखिए, महात्मा गांधी से भी आपका प्रश्न आता है कि महात्मा गांधी ने कौन से गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे, प्लस तीनों में किसने किसने भाग लिया था, तो इसका आंसर आप याद रखेंगे। बी आर अंबेडकर जो है, भीमराव अंबेडकर तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। और वही अगर हम बात करते हैं महात्मा गांधी के बारे में, जो दूसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था तीस इकतीस में, इकतीस में जो हुआ था दोस्तों, उसी में जो है महात्मा गांधी ने भी भाग लिए थे, यानी एक ही गोलमेज सम्मेलन में वो भाग लिए थे। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय को क्या कहा जाता है या फिर कहाँ से लिया गया है? प्रश्न पूछा गया है कि जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक न्याय को कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है रूस की क्रांति से। कहाँ से? रूस की क्रांति, ऑप्शन नंबर बी। वी आकार की घाटी किससे बनती है? देखिए, जो वी आकार की घाटी होती है वह नदी से बनती है। कहाँ से? नदी से। आकाश गंगा में सबसे चमकदार तारा कौन सा है? देखिए, आकाश गंगा में जो सबसे चमकदार तारा है वो आपका साइरस है दोस्तों, Cyrus, option number D. Jana Gana Mana पहली बार किस अवसर पर गाया गया था? अगर हम जन गण मन की बात करते हैं तो ये गाया गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो अधिवेशन हुआ था 1911 में। ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारा यहाँ पे 25 का सी राइट आंसर हो जाएगा। भारत का सबसे पश्चिमी बिंदु का नाम क्या है? देखिए, भारत का जो सबसे पश्चिम का बिंदु होता है उसको हम कहते हैं दोस्तों सरक्रिक कहते हैं। क्या कहते हैं? सरक्रिक, ऑप्शन नंबर डी। दो स्थानों के देशांतरों में एक डिग्री का अंतर होने पर उसके समयों में कितना अंतर होता है? देखिए, अगर एक डिग्री का अंतर होता है तो उसके समय में दोस्तों अगर हम देखें तो चार मिनट का यहाँ पे अंतर होता है। कितना? चार मिनट का। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। राष्ट्रपति शासन के प्रभा-, प्रभाव की घोषणा जारी होने की कितने माह के भीतर संसद द्वारा इसका अनुमोदन किया जाना आवश्यक है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो माह। नोट कीजिएगा, दो माह जो है इसका आंसर हो जाएगा। अब वही देखिए, हमारा जो सूची एक है सूची दो को मिला के बताना है, इसको हम मिला लेते हैं। देखिए, अबुल कलाम आजाद की बात करेंगे तो अल हिलाल, ठीक है, अल हिलाल हो जाएगा। फिरोज शाह मेहता की बात करेंगे, फिरोज शाह मेहता, तो ये आपका हो जाएगा बॉम्बे क्रॉनिकल। एनी बेसेंट आपको याद होगा न्यू, न्यू इंडिया हो जाएगा, और महात्मा गांधी का यंग इंडिया हो जाएगा। ऑप्शन देखिए हमारा ऑप्शन नंबर ए दो एक चार तीन हो जाएगा, दो एक चार तीन। थोड़ा बहुत आपको बाहर की आवाज आ रहा होगा तो उसको आप इग्नोर कीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिए, भारतीय सहायता से निर्मित चूखा जल विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है?
तो यह आपको भूटान में देखने को मिलता है। कहाँ पे? भूटान में, ऑप्शन नंबर सी। न्यूनतम लिंगानुपात वाला जो केंद्र शासित प्रदेश है वो आपका कौन सा है? तो यह आपका हो जाएगा दमन एवं दीव, दमन एवं दीव, ऑप्शन नंबर ए। भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित देशों में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है? इनमें से कौन हमारा शामिल नहीं है? तो म्यांमार इसमें शामिल दोस्तों हमारा नहीं है, बाकी बांग्लादेश इसमें शामिल है, भूटान इसमें शामिल है और नेपाल भी इसमें आपको शामिल देखने को मिलता है। थर्टी थ्री नंबर है कि नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ पचपन के किन आधारों पर नागरिकता की बात जो है नहीं करता है? नागरिकता की बात दोस्तों नहीं करता है तो संपत्ति अधिग्रहण द्वारा जो है ये आपका नहीं करता है, बाकी जन्म से, वंश के आधार पर और क्षेत्र समाविष्ट के आधार पर एक तरीके से जो है नागरिकता की बात यहाँ पे कर सकता है। पंचायतों के लिए वित्त आयोग की स्थापना का प्रावधान संविधान का कौन सा अनुच्छेद करता है? तो संविधान का जो अनुच्छेद है आपका दो सौ तिरालीस का आई, ऑप्शन नंबर सी। पुनर्जागरण का जो अग्रदूत है किसे कहा जाता है? देखिए पुनर्जागरण का जो अग्रदूत है दोस्तों उसको हम दांते कहते हैं, Dante, option number A. Andaman Nicobar द्वीप समूह का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? जो सबसे उत्तरी बिंदु है दोस्तों ये आपका हो जाएगा लैंडफॉल, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी, कौन से समिति नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की वार्षिक प्रतिवेदनों की जांच करता है? वार्षिक प्रतिवेदनों की जांच करता है तो यह आपका हो जाएगा लोक लेखा समिति, लोक लेखा समिति, ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। हंटर कमीशन की रिपोर्ट में विकास पर विशेष जोर दिया गया था। जो विकास पे विशेष जोर दिया गया था वो आपका है प्राथमिक शिक्षा पर, या फिर आप बोल सकते हैं प्राथमिक शिक्षा को, ऑप्शन नंबर सी। संविधान निर्माण हेतु गठित सदन समिति, सदन समिति के अध्यक्ष किन्हें चुना गया था? तो यह आपका हो जाएगा बी, पट्टाभी सीतारमैया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर हमारा यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। निम्नलिखित की कोशिका सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है। यहाँ पे देखिए जीवित कोशिका पूछा गया है तो जीवित कोशिका की बात करते हैं तो माइकोप्लाज्मा हो जाएगा, माइकोप्लाज्मा ऑप्शन नंबर सी। आगे है कि वाटुली, वाटुलिज्म क्या है? जो वाटुलिज्म है वो आपका पूछ रहा है क्या है। अगर आप इंग्लिश में देखेंगे तो ये आपका हो जाएगा 41 का जीवाणुओं से उत्पन्न खाद्य विषाक्तता, जीवाणुओं से उत्पन्न खाद्य विषाक्तता हो जाएगा, option number B. Bird flu के वायरस के रूप में भी जाना जाता है। अगर हम बर्ड फ्लू की बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा H five N one, H five N one, option number C. एक जीव दूसरे जीव पर वृद्धि करता है परंतु उससे भोजन नहीं लेता तो वह कहलाता है क्या?
तो फाइनली दोस्तों वो आपका अधि अधिपादप कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तीन तत्व जिनका उपयोग रासायनिक उर्वरकों में सर्वाधिक होता है, रासायनिक उर्वरकों में सर्वाधिक होता है, तो देखिए ये आपका हो जाएगा नाइट्रोजन, पोटेशियम और phosphorus. Nitrogen, potassium, phosphorus, option number हमारा 44 का बी राइट आंसर हो जाएगा। प्राणी वर्गीकरण का पदानुक्रम निम्न में से कौन सा है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा संघ, वर्ग, गण, कुल, वंश, प्रजाति। संघ, वर्ग, गण, कुल, वंश, प्रजाति हो जाएगा option number C. Carbohydrate, protein और वसा का पूर्ण पाचन कहाँ से, यानी कहाँ पर होता है? जो इसका पाचन है यह आपका होता है छोटी आंत में। कहाँ पे? छोटी आंत, ऑप्शन नंबर सी। आते हैं 47 पे, बोला कि प्लूरा जो है किसका आवरण है? प्लूरा किसका आवरण है? जो प्लूरा है दोस्तों ये आपका हो जाएगा फुफ्फुस या फेफड़ा, फुफ्फुस या फेफड़ा, ऑप्शन नंबर ए। सभी कीट होते हैं, सभी कीट होते हैं। आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यूरिकोटेलिक, ऑप्शन नंबर सी। मानव शरीर में फेशियल हड्डियों की संख्या होती है, मानव शरीर में फेशियल हड्डियों की जो संख्या होती है वो कितना होती है? तो फेशियल से आप सभी लोग समझ गए होंगे। आ, इसका आंसर हमारा देखिए हो जाएगा चौदह। देखिए फेशियल का मतलब है कि चेहरा, यानी च से चेहरा होता है, च से चौदह होता है, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट हमारा है कि प्लांक नियतांक का मात्रक क्या है? प्लांक नियतांक का मात्रक पूछ रहा है, तो देखिए इसका आंसर आप अच्छे से नोट कीजिएगा, ये आपका हो जाएगा joule second, option number D. एक गेंद को क्षैतिज से किस कोण पर फेंकिए कि वह अधिकतम क्षैतिज दूरी जो है तय करे। अधिकतम क्षैतिज दूरी दोस्तों ये आपका तय करे, तो यह आपका आंसर हो जाएगा 45 डिग्री, 45 डिग्री हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। किसी पिंड को पृथ्वी से चंद्रयान पर ले जाने पर क्या होगा या फिर क्या रहेगा? तो देखिए उसका जो द्रव्यमान होता है वही रहेगा, किंतु उसका जो भार होता है भिन्न हो जाएगा। आंसर हमारा जो है 52 का सी सही उत्तर हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए प्रक्रिया दिया गया है और एक तरफ जो है परिवर्तन दिया गया है, यानी मिलान करके बताना है। चलिए इसको मिला लेते हैं। देखिए जो वाष्पन दिया गया ये आपका हो जाएगा द्रव्य से गैस हो जाएगा, ऊर्ध्वपातन आपका हो जाएगा ठोस से गैस, और जो हिमीकरण है ये आपका हो जाएगा गैस से द्रव्य हो जाएगा, और जो पिघलना है ये आपका हो जाएगा ठोस से द्रव्य। यानी आप बोल सकते हैं कि हमारा आंसर जो है ऑप्शन नंबर डी एक तीन दो चार आंसर होगा। पांच ओम के तीन प्रतिरोध श्रेणीबद्ध होकर 1.5 वोल्ट के सेल से श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, परिपथ की धारा का मान क्या है? परिपथ की धारा का मान क्या है? तो इसका मान देखिए हो जाएगा one point sorry zero point one ampere, zero point one ampere, option number C. Focus आंख में किसके द्वारा सामंजस्य स्थापित करता है?
तो यह आपका हो जाएगा पुतली द्वारा, ऑप्शन नंबर सी 55 का। वैज्ञानिकों का उनके आविष्कारों से मिलान करके बताना है सूची एक को सूची दो में, जिसमें से हमारा एक तरफ वैज्ञानिक दिया गया है, दूसरा हमारा जो है आविष्कार दिया गया है। चलिए इसको मिला लेते हैं। अगर हम जी मार्कोनी की बात करते हैं, जी मार्कोनी, तो यह आपका हो जाएगा आ, रेडियो हो जाएगा। जे एल बेयर्ड की बात करेंगे दोस्तों छप्पन नंबर का जे एल बेयर्ड, तो यह आपका हो जाएगा टेलीविजन। अलेक्जेंडर ग्राहम बेल की बात करेंगे, अलेक्जेंडर ग्राहम बेल की, तो यह आपका हो जाएगा टेलीफोन। थॉमस अल्वा एडिसन की बात करते हैं, ये आपका हो जाएगा ग्रामोफोन। ऑप्शन देखिए हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दो तीन चार एक। वे तत्व जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करते हैं और ऋणात्मक आयन बनाते हैं डैश होते हैं, यानी वो क्या होते हैं? तो दोस्तों ये आपके फाइनली अधातु होते हैं। क्या होते हैं? अधातु, ऑप्शन नंबर बी। तीसरे सेल में इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या डैश होती है। इलेक्ट्रॉन की जो अधिकतम संख्या होती है वो आपका 18 होती है। कितना होती है? 18, ऑप्शन नंबर सी। आगे प्रश्न, आवर्त सारणी में किसी समूह में, एक सेकेंड, आवर्त सारणी में किसी समूह में नीचे जाने पर कौन सा गुण जो है नहीं बदलता है? तो संयोजकता दोस्तों ये आपका नहीं बदलता है, बाकी परमाणु का आकार बदल जाता है, धात्विक गुण बदलता है और कोषों की संख्या ये भी आपका बदल जाता है। निम्न में से कौन सा का हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? इनमें से कौन सा हाइड्रोजन का समस्थानिक नहीं है? तो इट्रियम दोस्तों हमारे इसमें समस्थानिक नहीं है, बाकी प्रोटियम है, ट्राइटियम है और ड्यूटीरियम भी है। मैग्नेटाइट है क्या? अगर हम मैग्नेटाइट की बात करेंगे तो F E three O four हो जाएगा, F E three O four, option number B. आगे प्रश्न है कि पैरासीटामोल किस प्रकार की औषधि है? पैरासीटामोल जो है आपका किस प्रकार की औषधि है? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रतिज्वरकारी एवं पीड़ाहारी, मतलब एक तरीके से दर्द निवारक भी आप बोल सकते हैं, जो बुखार उखार होता है उसमें भी आपका जो है पैरासीटामोल काम में आता है। अधोलिखित में से कौन सा पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है? तो देखिए तिरसठ का आंसर हमारा हो जाएगा प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण ऑप्शन नंबर बी। पारिस्थितिकीय निशे यानी आला की संकल्पना को प्रतिपादित किया था किसने? अगर हम प्रतिपादित की बात करते हैं तो ग्रीनलैंड के द्वारा दोस्तों ये आपका किया गया है। ऑप्शन हमारा जो है 64 का ए राइट हो जाएगा। रेड डाटा बुक का प्रकाशन किसके द्वारा जो है किया जाता है? रेड डाटा बुक यानी आप बोल सकते हैं रेड ब्लू बुक।
सॉरी रेड डाटा है ना, तो रेड ही बुक होगा। तो देखिए इसका आंसर हमारा दोस्तों हो जाएगा 65 का option number B, I U C N, option number B. आगे की अश्गाबात किस देश की राजधानी है? देखिए राजधानी भी आपके एग्जाम में आएगा, प्लस मुद्रा भी आएगा, और जो दिवस का होता है वो भी आपका क्वेश्चन आएगा, वो सब आप देख के जाइएगा। मैं कई बार आपको बोलता हूँ कि जो लूसेंट का विविध का टॉपिक होता है उसको आपको पढ़ के जाना है। तो इसका आंसर हमारा जो है तुर्कमेनिस्तान हो जाएगा, Turkmenistan option number B. Oscar पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? देखिए ऑस्कर की बात करते हैं तो ये आपके हो जाएंगे Bhanu Athaiya, Bhanu Athaiya option number B right हो जाएगा। चलिए अगला हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 68, चीन गणराज्य के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? जो प्रथम राष्ट्रपति थे दोस्तों आप सब लोग अच्छे से याद रखेंगे, वो आपके हो जाएंगे doctor Sun Yat Sen, option number A सही हो जाएगा। शहीद दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? देखिए आपका दिवस भी आ गया क्वेश्चन, मैं आपको बोल रहा हूँ कि दिवस आप अच्छे से याद करके जाइए, यहाँ से आपको क्वेश्चन पक्का बनेगा। तो ये आपका हो जाएगा 25 जनवरी शहीद दिवस। लेकिन 25 जनवरी को आ, मेरे हिसाब से देखा एक फिर, फिर देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो है आंसर थोड़ा थोड़ा दोस्तों यहाँ पे देखिए आंसर ही गलत दिया है, मैं आपको आंसर लास्ट में दिखा दूंगा। उनहत्तर का देखिए यहाँ पे बी दिया गया है पच्चीस जनवरी, जो कि ये गलत है। देखिए शहीद दिवस हम मनाते हैं तीस जनवरी को, ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे, तीस जनवरी को हम शहीद दिवस के रूप में मनाते हैं। निम्नलिखित में से यक्षगान किस राज्य का लोक नृत्य है? देखिए अगर हम यक्षगान की बात करते हैं तो ये कर्नाटक का है। कहाँ का है? Karnataka, option number B. राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रीय मस्तिष्क अनुसंधान संस्थान जो है ये आपको गुड़गांव में देखने को मिलता है। कहाँ पे? Gurgaon, option number A. Robotics training centre कहाँ पर स्थित है? रोबोटिक्स ट्रेनिंग सेंटर जो है ये आपको देखने को मिलता है पुणे में। कहाँ पे? Pune, option number D. निम्नलिखित में से कौन संकट का प्रतीक चिन्ह है? देखिए संकट का जो प्रतीक चिन्ह है दोस्तों आप सब लोग अच्छे से याद रखेंगे, ये आपका हो जाएगा पीला झंडा, ऑप्शन नंबर डी। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी का मुख्यालय कहाँ पर है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी का जो मुख्यालय है यह आपको देखने को मिलता है लुसाने में। कहाँ पे? Lausanne, option number B. निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सुमेलित नहीं है? लेखक दिया गया है और एक तरफ हमारा जो है पुस्तक दिया गया, यानी कौन हमारा इसमें गलत है वही बताना है। देखिए पाणिनि दोस्तों हमारा हिंदू व्यू ऑफ लाइफ यही हमारा गलत हो जाएगा। बाकी कामायनी जो है हमारा शंकर प्रसाद सही है, जयशंकर प्रसाद, भवभूति जो है मालती माधव सही है, और जो विज्ञानेश्वर है दोस्तों आपका यहाँ पे मिताक्षरा जो है सही दिया गया है। ठीक है, जो यहाँ पे दिया गया है अष्ट, जो पाणिनि दिया गया है ये आपका अष्टाध्यायी के लेखक है, ये पॉइंट आप अच्छे से नोट करेंगे। किस शहर ने एशिया के सबसे बड़े life sciences and health care convention bio Asia के बीसवें संस्करण की मेजबानी किया है? तो इसका ऑप्शन हमारा जो ये ऊपर दिया गया है इसको हम देख लेते हैं। देखिए सेवेंटी सिक्स का जो सही आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर है यहाँ पे सी हो जाएगा, हैदराबाद। संगीत अकादमी द्वारा किस कर्नाटक गायक को संगीत कलानिधि पुरस्कार 2023 के लिए जो है चुना गया है?
तो ये आपका हो जाएगा Bombay Jayashri, option number D. राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल द्वारा तैयार की गई भारत की पहली जो कि क्लोन मादा बछड़े का नाम क्या है? तो ये आपका हो जाएगा गंगा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट की पांच सदस्यीय संवैधानिक बेंच के ऐतिहासिक फैसले के अनुसार मुख्य चुनाव आयुक्त और चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति पैनल में कौन-कौन शामिल होंगे? तो कौन-कौन इसमें शामिल होंगे? तो देखिए इसमें सभी लोग शामिल होंगे, जिसमें से प्रधानमंत्री हो जाएंगे, लोकसभा के नेता प्रति-, प्रतिपक्ष, सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, यानी तीनों लोग इसमें दोस्तों शामिल होंगे। दुनिया के पहले three D printed rocket Terran one को किसने जो है लॉन्च किया है? तो लॉन्चिंग की बात करते हैं तो रिलेटिविटी स्पेस के द्वारा ये आपका लॉन्च किया गया है, ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा। अब देखिए इसमें हमारा मैथ्स का क्वेश्चन दिया गया है तो इसको हम स्किप करेंगे और डायरेक्ट हम आएंगे अपने जो हमारा हिंदी का क्वेश्चन है और इंग्लिश का, उसको भी हम देख लेते हैं। मीठा अमरूद में मीठा विशेषण किस कोटि का है? जो मीठा विशेषण है ये आपका हो जाएगा गुणवाचक, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। योगदान में कौन सा समास है? अगर हम योगदान की बात करते हैं तो तत्पुरुष हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। आगे की कलम तोड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है? कलम तोड़ने मुहावरे का अर्थ क्या है? तो ये आपका हो जाएगा अच्छा लिखना, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। एक प्रत्यय लगाने, एक प्रत्यय लगाने पर सप्ताह का रूप क्या होगा? जो सप्ताह का रूप होगा दोस्तों ये आपका साप्ताहिक हो जाएगा। अगर आप लास्ट में एक लगाएंगे तो साप्ताहिक हो ही जाएगा। उड्डयन का संधि विच्छेद क्या होगा? देखिए उड्डयन का जो संधि विच्छेद होगा उत प्लस डयन, ऑप्शन नंबर ए। अब यहाँ पे देखिए पांच प्रश्न जो हमारा इंग्लिश का है तो इसको भी हम बता देते हैं आंसर। आप वीडियो रोक के बनाइएगा इसको, बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा एग्जाम में। तो समथिंग पावरफुल नोस्ट, यहाँ पे लिखा गया है नोस्टालजिक, ठीक है, आंसर हमारा जो है बी हो जाएगा। 97 का हमारा जो है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, लीक हो जाएगा। और 98 का हमारा जो है ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, डेफिनेट क्या लिखा गया है, डेफिनेटिव हो जाएगा। और 99 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, इलेक्टेड बाय द। और 100 को अगर हम बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा एगोनी। तो दोस्तों हमारा देखिए यहाँ पे 100 क्वेश्चन समाप्त हो गया है। देखिए इसका जो मैं आपको डेट दिखा दे रहा हूँ ताकि आपको क्लियर हो पाए। देखिए आपका 28 तारीख को ये आपका टेस्ट हुआ था, ठीक है, और 28 तारीख को ये आपका यानी कल ही आपका ये टेस्ट हुआ था। आपने कितना स्कोर किया है कमेंट करके बताना है। और जो आपका इसके बाद हो सके तो जो क्वेश्चन बैंक आया हुआ है नया किताब, वो आपको वीडियो जो है शाम में आए तो उसको भी आपको देखना है। चलिए आज के लिए इतना ही।